Dear students, Thar Education YouTube channel में मैं कृष्ण परमार आपको खुश आमदीद कहता हूँ। पिछली वीडियो में पढ़े थे सिंधी प्राइमर का पहला सबक, आज हम सिंधी प्राइमर का दूसरा सबक पढ़ेंगे। सबक पढ़ने से पहले ये तस्वीर किन चीज़ों की हैं? ये हैं दरवाज़े। दरवाज़ों को सिंधी में दर कहते हैं और दर सिंधी ग्रामर में जमा है। ये हैं हल। हलों को सिंधी में हर कहते हैं और सिंधी ग्रामर में हर जमा है। ये क्या है? सरों के पौधे हैं। सर को सिंधी में सर कहते हैं और सर सिंधी ग्रामर में जमा है। तो आइए पढ़ते हैं सबक को पहले हिजे से। सीन ज़बर स, बे ज़बर ब, क़ाफ़ पेश को, स ब को, बे ज़ेर बे, ये वाव यो, बे यो। हे के साथ ये और हे के नीचे ज़ेर है तो ये पढ़ा जाएगा हे ये ज़ेर ही। दाल के ऊपर ज़बर है पढ़ा जाएगा दाल ज़बर द, रे के ऊपर ज़बर है पढ़ा जाएगा रे ज़बर है, दाल ज़बर द, रे ज़बर the र। अलिफ के ऊपर मद है, हे के नीचे ज़ेर है और नून के नीचे ज़ेर है, पढ़ा जाएगा अलिफ मद आ, हे ज़ेर हे, नून ज़ेर ने, आ हे ने। हे ये ज़ेर ही, हे ज़बर ह, रे ज़बर ह र, अलिफ मद आ, हे ज़ेर हे, नून ज़ेर ने, आ हे ने। हे ये ज़ेर ही, सीन ज़बर स, रे ज़बर र, स र, अलिफ मद आ, हे ज़ेर हे, नून ज़ेर ने, आ हे ने। अब पढ़ते हैं रवा से। सबको बी यो, ही दर आहे ने, ही हर आहे ने, ही सर आहे ने। उर्दू में सबक को ॿियो यानी दूसरा सबक। ही दर आहे ने, ये दरवाजे हैं। ही हर आहे ने, ये हल हैं। ही सर आहे ने, ये सर हैं। अब आइए इसकी मश्क पढ़ते हैं। इस सबक में जो हमने अल्फाज पढ़े हैं वो अल्फाज दो दो आवाज़ों वाले हैं। जैसे ये लफ्ज़ है द र, द र में दो आवाज़ें हैं। द दाल ज़बर द, र रे ज़बर र, ह र दो आवाज़ें हैं। हे ज़बर ह, रे ज़बर ह र, स र दो आवाज़ें हैं। सीन ज़बर स, रे ज़बर सर। हरूफ को सिंधी में अखर कहते हैं। इन अल्फाजों में कितने हरूफ आए हैं? चार, दाल, रे, हे और सीन। मश्क। इस मश्क में चार अल्फाज दिए गए हैं और ये चारों अल्फाज दो दो आवाज़ों वाले हैं। ये पहला लफ्ज़ है दाल ज़बर the, scene ज़बर स, दस, दस दो आवाज़ें हैं। हे ज़बर ह, सीन ज़बर स, ह स में दो आवाज़ें हैं। ह स, ह स। ये औरतों का गले में पहनने वाला जेवर है। रस, रे ज़बर सीन ज़बर स, रस दो आवाज़ें हैं। र स। रस को उर्दू में भी रस कहते हैं, जैसे गन्ने का रस। सप, सीन ज़बर स, पे ज़बर प, सप दो आवाज़ें हैं। स प। सप को उर्दू में सांप कहते हैं। आज हम सिंधी प्राइमर का दूसरा सबक पढ़े हैं।
अगली वीडियो में पढ़ेंगे सिंधी प्राइमर का तीसरा सबक। आज की मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल Thar Education यूट्यूब को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।